नमस्कार साथियों, PK Pharma Classes YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Pharmacist MCQ। ये MCQ आपकी हर एक एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो स्टेट लेवल की हो या फिर सेंट्रल लेवल की। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें और जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। वीडियो के लास्ट में हम आपसे एक गोल्डन क्वेश्चन करेंगे, उस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके जरूर देवें। इसके अलावा अगर आपको किसी भी तरीके की वैकेंसी से संबंधित इन्फॉर्मेशन प्राप्त करनी है तो PK Vacancy Hub YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर आपको हर एक वैकेंसी से संबंधित इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलने वाली है, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे। तो आइए बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, the form of water most commonly use as a solvent during manufacturing of the parenteral is. तो हम पेरेंटल प्रिपरेशन कोई भी बनाते हैं तो उसमें सॉल्वेंट के तौर पर हम वाटर यूज करते हैं, ठीक है। तो वो वाटर किस टाइप का होता है वो आपको यहाँ पे बताना है। Option A deionise water, option B potable water, option C distil water and option D water for injections. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option fourth, water for injection. Next question number two, example of natural mixture is. तो नेचुरल मिक्सचर का आपको एग्जाम्पल बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए दे रखा है इसमें ointment, option B is suspension, option C is emulsion and option D is none. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A ointment. Next question number three, magaldrate जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है एम जी ओ एच का whole twice, A L O H का whole twice, is used as. तो मेगाल्ड्रेट का यूज हम किस तौर पर करते हैं वो आपको यहाँ पे बताना है। ऑप्शन ए दे रखा है इसमें antacid, option B is purgative, option C is suspending agent and option D is astringent. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A antacids. Next question number four, which of the following gas is use for supporting respirating during anaesthesia. तो इन चार ऑप्शन में से देख के आपको बताना है कि कौन सी गैस है जिसका यूज हम एनेस्थेटी, एनेस्थेसिया के दौरान या किसी पेशेंट को एनेस्थेटिक देते हैं तो उसमें सपोर्टिंग रेस्पिरेटरी के लिए यूज करते हैं। Option A helium, option B C O two, option C nitrous oxide and option D is oxygen. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option second C O two. Next question number five, hyoscine is an. तो हायोसाइन क्या है वो आपको यहाँ पे बताना है। Option A is protein, option B is carbohydrate, option C is glycoside and option D alkaloids.
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option fourth alkaloids. Next question number 6, chlorinated lime and boric acid solution is also known as. तो ऑप्शन ए दे रखा है Lysol, option B Dettol, option 3 is Eosol and option fourth is none. तो क्लोरिनेटेड लाइम और बोरिक एसिड जो सॉल्यूशन होता है उसको हम ईओसोल के नाम से भी जानते हैं। अब आपको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताना है कि जो ईओसोल है इसकी फुल फॉर्म क्या है। Next question number 7, major function of electrolytes are. तो इलेक्ट्रोलाइट्स के मेजर फंक्शन क्या-क्या होते हैं? Maintenance of blood volume, supply of ions, option third दे रखा है regulation of osmotic equilibrium and option fourth is all of them. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option fourth all of them. Next question number 8, anti caking agent for hygroscopic powder and granules is. तो हाइग्रोस्कोपिक पाउडर और ग्रेन्यूल्स के लिए एंटी केकिंग एजेंट कौन सा यूज किया जाता है या कौन सा है वो आपको यहाँ पे बताना है। ऑप्शन फर्स्ट दे रखा है केओलिन, ऑप्शन सेकंड है magnesium oxide, option third are colloidal silicon dioxide and option fourth are talc. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option third colloidal silicon dioxide. Next question number 9, pudina contains option A camphor, option B menthol, option 3 is thymol and option fourth are terpenes. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option second menthol. Next question number 10, tulsi belongs to the family. तो तुलसी, जो तुलसी है उसकी फैमिली क्या है, किस फैमिली से बिलोंग करती है वो आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा option second Labiatae. Next question number 11, the form of malaria infective of mosquitoes. तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा option second sporozoites. Next question number 12, asexual multiplication of the malaria parasite take place in which of the following? Option A is RBC of the infected man, live cell of the infected man, या फिर in the body of infected mosquitoes, या फिर नन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option 1 RBC of the infected man. Next question number 13, which of the following is not a mosquito repellent. तो इनमें से कौन सा मॉस्किटो रेप्लिकेंट के तौर पर यूज नहीं किया जाता या मॉस्किटो रेप्लिकेंट है नहीं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर डीडीटी, यानी dichloro diphenyl trichloro ethane.
Next question number 14, lemon grass oil is. तो लेमन ग्रास ऑयल क्या है? Volatile oil, fix oil, wax या ऑयलोरेजिन्स। तो इसका आंसर हो जाएगा option first volatile oil. Next question number 15, the drugs use as carminative. तो कौन सी ड्रग है जिसका हम कार्मिनेटिव के तौर पर यूज करते हैं? इन चार ऑप्शन में से देख के आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option fourth fennel. Next question number 16, ephedrine use in the treatment of. तो इफेड्रिन का यूज हम किसके ट्रीटमेंट के लिए करते हैं वो आपको यहाँ पे बताना है। Option first are TB, option second is typhoid, option third are bronchial asthma and malaria. इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option third bronchial asthma. Next question number 17, colchicum is use to cure. Colchicum का यूज हम किसके क्योर के लिए करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option third gout. Next question number 18, bark is also known as. Bark को हम किस नाम से भी जानते हैं वो आपके यहाँ पे बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड दालचीनी। Next question number 19, quinine is the active constituent of. तो क्यूनिन किसका एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा option third cinchona bark. Next question number 20, next question number 20, animal fibres is. तो एनिमल फाइबर्स क्या है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा option fourth silk. Next question number 21, secondary structure of protein is established by. तो प्रोटीन की जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर है वो किसके द्वारा इस्टेब्लिश्ड होती है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा option second hydrogen bond. Next question number 22, glycogenolysis is the synthesis of. तो ग्लाइकोजिनोलाइसिस में किसका सिंथेसिस होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड ग्लूकोज। इसी तरीके के बहुत सारे MCQs हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखे हैं। अगर अभी तक आपने उनको नहीं देखे हो तो प्ले लिस्ट में जाके वो MCQs देख सकते हो। वो आपके हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे स्टेट लेवल हो चाहे central level. Next question number 23, normal urine. तो नॉर्मल यूरिन की जो पीएच होती है वो कैसी होती है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा option third slightly acidic.
Next question number 24, thyroid gland secrete. जो थायराइड ग्लैंड होती है वो क्या सीक्रेट करती है वो आपको यहाँ पे पूछा गया है। Option A thyroxine, option B parathyroid, option third are adrenaline and option fourth are oxytocin. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option first thyroxine. Next question number 23, ilium is a bone of. तो इलियम किसकी बोन है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option first innominate bone. Next question number 26, W B C is produce in. तो डब्ल्यू बी सी कहाँ प्रोड्यूस होती हैं? Option A liver, option B lymph gland, option 3 is spleen and option fourth are heart. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option second lymph gland. Next question number 27, left side of the heart contents. जो हमारे लेफ्ट साइड का हार्ट होता है उसमें किस तरीके का ब्लड पाया जाता है या क्या कंटेंट रखता है? Option A impure blood, option B pure blood, option 3 is lymphs and option fourth are C S F. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option second pure blood. Next question number 23, chromosomes are present in. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option second nucleus. Next question number, next question number 29, leukaemia is. तो ल्यूकेमिया क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option fourth innumerous increase in leucocyte with immature cells. Next question number 30, combined pill contents. जो कंबाइंड पिल्स होती है उसमें क्या क्या कंटेंट होता है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा option third oestrogen plus progesterone. आज की वीडियो का गोल्डन क्वेश्चन है, the use of zinc sulphate is. तो जिंक सल्फेट का यूज क्या है वो आपको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताना है। इसके अलावा अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगी तो दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरीके की फार्मा अपडेट्स या फार्मा MCQs प्राप्त करने के लिए PK Pharma Classes YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। और, और इसके अलावा हर एक टाइप की वैकेंसी के लिए PK vacancy hub YouTube channel subscribe कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम साहब।